नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज की ये वीडियो सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए काफ़ी खास होने वाली है। जैसे कि आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर निकल के आ रही है कि जो आंगनबाड़ी सेविकाओं का अन्नप्राशन, गोद भराई और सिम रिचार्ज का जो पैसा काफ़ी दिनों से लंबित है, उसी के संबंध में ये लेटर जारी किया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि icds विभाग की तरफ से जो लेटर जारी हुआ है उसमें आपको अन्नप्राशन, गोद भराई और सिम रिचार्ज का पैसा कब तक आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा और आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, समेकित बाल विकास सेवाएं icds निदेशालय ने एक पत्र जारी किया है जिसका दिनांक यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सत्रह एक दो हज़ार बाईस, यानी कल शाम को ही इस लेटर को जारी किया गया है, जिसकी संचिका संख्या है एक सौ चौरानवे। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds और सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी। तो देखिए, यहाँ पे इस लेटर का विषय दिया गया है राष्ट्रीय पोषण मिशन अंतर्गत आवंटित अन्नप्राशन, गोदभराई तथा सिम रिचार्ज की राशि के शत प्रतिशत व्यय करने के संबंध में। जैसा कि आंगनबाड़ी सेविकाओं का जो राशि बाकी है, जैसे कि कुछ आंगनबाड़ी सेविकाओं का छः महीने से बाकी है, कुछ आंगनबाड़ी सेविकाओं का साल भर से, दो साल से, तो जिनका भी पैसा अभी बाकी है अन्नप्राशन, गोद भराई और सिम रिचार्ज का, उनका पैसा जल्द ही आप लोगों के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो नीचे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कब तक आपको इसकी राशि ट्रांसफ़र कर दी जाएगी, इसका डेट भी निर्धारित कर दिया गया है। वीडियो आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा। महाशय, उपर्युक्त विषय के संदर्भ में कहना है कि दिनांक सात एक दो हज़ार बाईस को सेविका सहायिका संघ की बैठक के दौरान संघ द्वारा यह मुद्दा उठाया गया कि सेविकाओं को अन्नप्राशन, गोदभराई तथा सिम रिचार्ज की राशि का अभिस्रव जमा करने के पश्चात भी उन्हें ससमय बाल विकास परियोजना कार्यालय द्वारा राशि उपलब्ध नहीं कराई जाती है। तो देखिए, जो सेविका सहायिका संघ की बैठक हुई थी तो उसमें एक ये भी आ, मुद्दा उठाया गया था कि जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं मोबाइल पर रिचार्ज करवा रही हैं या फिर गोदभराई अन्नप्राशन अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पर कर रही हैं तो उनका राशि उनके खाते में नहीं जा रही है, जिससे आंगनबाड़ी सेविकाओं को काफ़ी परेशानी हो रही है। तो इसी को देखते हुए icds विभाग ने एक पत्र जारी किया है जिसमें कि कार्यालय को भी एक निर्देश दिया है कि आपको से जल्द आंगनबाड़ी सेविकाओं की राशि ट्रांसफ़र कर दी जाए। आवंटित राशि के व्यय की समीक्षा क्रम में यह पाया गया कि पर्याप्त राशि आवंटित किए जाने के बावजूद भी परियोजना स्तर पर व्यय की स्थिति अत्यंत ही असंतोषप्रद है। अतः निर्देश दिया जाता है कि अन्नप्राशन, गोदभराई एवं सिम रिचार्ज की राशि के विरुद्ध कार्यालय में लंबित अभिश्रवों का भुगतान दिनांक 20/1/2022 तक अनिवार्य रूप से कर दिया जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो डेट दिया गया है वो 20/1/2022 तक आपके खाते में राशि भेज दी जाएगी। हालांकि इसमें थोड़ी सी लेट भी हो सकती है, लेकिन जल्द ही आपके खाते में पैसा इसका भेज दिया जाएगा। साथ ही परियोजना कार्यालय को आवंटित राशि का शत प्रतिशत व्यय दिनांक 31/1/2022 तक करते हुए व्यय प्रतिवेदन निदेशालय को भेजना सुनिश्चित करें, अन्यथा इसे अत्यंत ही गंभीरता से लिया जाएगा। परियोजना कार्यालय को भी यहाँ पे साफ-साफ बोला गया है कि जो आंगनबाड़ी सेविकाओं की राशि है उसको जल्द से जल्द भेज दिया जाए और इसकी जो रिपोर्ट है वो 31/1/2022 तक निदेशालय को भेजना सुनिश्चित किया जाए, नहीं तो इसके बाद इसकी स्थिति होगी वो गंभीरता से लिया जाएगा कि आपके द्वारा जो राशि है वो क्यों नहीं भेजी जा रही है। तो देखिए, एक अच्छी खबर यह है कि आंगनबाड़ी सेविकाओं को जो पिछले कई महीनों से आंगनबाड़ी सेविकाओं की राशि बकाया है उसका जो यहाँ पे डेट दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं कि 20/1/2022 तक राशि भेज दी जाएगी। तो उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।